Hi welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे question नंबर 9। तो ध्यान दीजिएगा, find the compound interest on rupees eight thousand for nine months at twenty percent per annum compounded quarterly. तो यहाँ पर क्या कह रहा है कि एट थाउजेंड रुपीज़ का Compound Interest निकालिए 9 मंथ्स के लिए 20% पर एनम के हिसाब से, but compounded quarterly, quarterly compound होना चाहिए। इसका मतलब कि हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट को चेंज करना होगा और टाइम को हमें पता करना पड़ेगा कि जितना भी टाइम दिया हुआ है उसमें कितने क्वार्टर्स होते हैं। ठीक है, compounded quarterly दिया रहेगा तो देखेंगे कि टाइम में कितने क्वार्टर्स हैं, और जो यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट है ये हम करेंगे कि एक क्वार्टर का रेट ऑफ इंटरेस्ट निकाल लेंगे यदि एक साल का दिया हुआ है रेट ऑफ इंटरेस्ट तो। तो यहाँ पर करेंगे क्या, पहले हम निकालेंगे rate of interest, rate of interest for a quarter, interest for a quarter. तो एक क्वार्टर के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होगा 20% यदि है आपका एक साल का तो 4 से डिवाइड कर देंगे तो एक क्वार्टर का निकल जाएगा। तो फोर वन फोर, फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो five percent, five percent for one quarter, यही रेट ऑफ इंटरेस्ट है। और टाइम कितना हो जाएगा, टाइम is equal to हो जाएगा 9 मंथ्स दिया हुआ है, ध्यान दीजिएगा 9 मंथ दिया हुआ है, तो आपको ये पता करना है कि नाइन्थ मंथ में कितने क्वार्टर्स होंगे। तो एक क्वार्टर हमें ये पता करना पड़ेगा कि एक क्वार्टर जो है कितने मंथ का होता है। तो एक क्वार्टर 3 मंथ का होता है। ठीक है, तो एक क्वार्टर जब 3 मंथ का होता है तो जब आप 9 मंथ में डिवाइड कर देंगे 3 मंथ से तो निकल जाएगा नंबर ऑफ क्वार्टर्स। तो 9 मंथ डिवाइडेड बाई 3 मंथ, तो ये मंथ मंथ कैंसिल और 3 3 जा 9, तो मिल जाएगा आपको 3 क्वार्टर्स, 3 क्वार्टर्स। तो 9 मंथ्स में 3 क्वार्टर्स होते हैं। ठीक है, यदि ऐसे आप सॉल्व करके कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं, नहीं तो एक और तरीका है, 9 मंथ्स को पहले कन्वर्ट कर लीजिए नंबर ऑफ ईयर्स में। 9 को यदि ईयर में कन्वर्ट करेंगे तो हम जानते हैं कि 1 ईयर, अ, 12 मंथ्स का होता है, 12 मंथ का होता है 1 ईयर, है ना, 1 ईयर होता है। तो 1 मंथ कितने का होगा, वन अपॉन ट्वेल्व का होगा। तो 9 मंथ कितने का होगा, one upon twelve multiplied by nine means, uh, three four जा ट्वेल्व एंड थ्री थ्री जा nine means three upon four, three upon four year. आप ऐसे कर सकते हैं। तो थ्री अपान फोर ईयर होगा 9 month equal to, 9 month equal कितना होगा, कितना ईयर, थ्री बाई फोर ईयर। और थ्री बाई फोर यहाँ पर रख करके 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि 1 क्वार्टर बराबर होता है वन क्वार्टर क्या मतलब कि यहाँ पर फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा वन ईयर को, क्योंकि कितने क्वार्टर्स होते हैं एक साल में, फोर क्वार्टर्स, इसलिए इंटू फोर करेंगे जब यहाँ पर तो ये फोर फोर कैंसिल हो जाएगा और थ्री बच जाएगा, वही थ्री क्वार्टर्स हो जाएंगे। तो एक ये तरीका है। तो खैर जो भी तरीका अपनाएं टाइम तो निकाल सकते हैं थ्री क्वार्टर्स। आफ्टर दैट अब हम निकालेंगे हर एक के लिए अलग अलग। For first quarter, for first quarter P कितना हो जाएगा, पी हो जाएगा 8000 जो दिया हुआ है, रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है 5% क्योंकि एक क्वार्टर का निकालना है, और टाइम जो है वन रहेगा क्योंकि एक क्वार्टर का टाइम जो है वन ही है, थ्री क्वार्टर्स हैं तो वन फर्स्ट क्वार्टर में निकाल रहे हैं। यहाँ पर हो जाएगा पहले simple interest for the first quarter is P R T upon hundred, P R T upon hundred. So यहाँ पे हो जाएगा पी की वैल्यू कितना है 8000 into five percent into one upon hundred, दो जीरो कटे यहाँ पे दो जीरो से, और फाइव एट जा फोर्टी मीन्स फोर हंड्रेड हो जाएगा, four hundred rupees. This will be simple interest for first quarter. अब हम निकालेंगे फॉर सेकेंड क्वार्टर, तो for second quarter, quarter second quarter के लिए जो पी होगा वो होगा 8000 में हम ऐड कर देंगे जो इंटरेस्ट आया है सिंपल इंटरेस्ट फर्स्ट क्वार्टर में, तो यहाँ पर ऐड करेंगे तो मिल जाएगा एट थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीज़। ये हो गया फॉर सेकेंड क्वार्टर क्या प्रिंसिपल, और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना रहेगा 5% ही रहेगा, और टाइम इज इक्वल टू कितना हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर टाइम हो जाएगा 1, यहाँ भी 1 ही रहेगा क्योंकि सेकेंड क्वार्टर है, सेकेंड क्वार्टर के लिए भी 1 ही यूज करेंगे। सो सिंपल इंटरेस्ट निकाल लेते हैं फॉर द सेकेंड क्वार्टर, तो principal for the second quarter into rate of interest into time whole upon hundred. So P use करेंगे हम यहाँ पर eight thousand four hundred into rate of interest use करेंगे five into time is one whole upon hundred. तो ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया, मल्टीप्लाई कर लीजिए तो फाइव फोर जा ट्वेंटी का zero, two carry over and five eight जा फोर्टी, फोर्टी टू, फोर हंड्रेड ट्वेंटी, तो फोर हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ आ गया। अब इसको ऐड कर देंगे फिर से प्रिंसिपल में तो निकल जाएगा for the third quarter, for third quarter P equal to हो जाएगा 8400 में, मतलब इसमें ऐड कर देंगे 420 प्लस 420, तो आपको मिल जाएगा अब 0 2 and 4 4 8 and 8, तो 8820 क्या मिल जाएगा इतना रुपीज़। सो अब ये प्रिंसिपल हो गया। और रेट ऑफ इंटरेस्ट तो आपको पता ही है 5% यूज़ करेंगे, और टाइम जो है हमेशा 1 ही यूज़ करेंगे क्योंकि this is the third quarter, third quarter में भी 1 ही क्वार्टर है, तो this is time T. So simple interest निकाल लेंगे अब यहाँ पर, तो मिल जाएगा आपको P into R into T whole upon hundred and you will get 8820 multiplied by P means 5% into 1 whole upon 100। ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया, फाइव वन जा फाइव एंड फाइव टू जा टेन, टू से यहाँ कटाएंगे तो मिल जाएगा आपको टू फोर जा एट, टू फोर जा एट एंड टू वन जा टू वन जा two, so four thou-, four hundred forty one rupees ये आपका थर्ड क्वार्टर का आ गया। हमें बस निकालना क्या है, Compound Interest. तो Compound Interest निकल जाएगा आपका। अब compound interest equal to simple interest of for the first quarter plus simple interest for the second quarter plus simple interest for the third quarter. तो यही होगा compound interest, four hundred, four hundred twenty plus four hundred forty one, add करेंगे तो मिलेगा आपको twelve six one rupees and this will be your answer for this question. लेकिन जो Compound Interest है एक और मेथड से निकल सकता है। करना क्या होता है कि थर्ड क्वार्टर के बाद आप निकाल लीजिए अमाउंट, मतलब कि जो न्यू प्रिंसिपल होगा, तो अमाउंट ही उसी को बोलेंगे जो लास्ट में निकलेगा। तो अमाउंट निकालने के लिए क्या करेंगे कि जो यहाँ पर ये आपका आ गया है principal for the third quarter, उसमें ऐड कर देंगे इंटरेस्ट। तो जो भी आएगा यहाँ पर इन दोनों को ऐड करने में, इसमें से माइनस कर दीजिएगा पहले वाला प्रिंसिपल 8000, तो मिल जाएगा आपको इतना ही 1261 <coughs> सॉरी। तो ऐसे करके आप कैलकुलेट कर सकते हैं Compound Interest. तो खैर यहाँ पर आपको ऐसे ही सॉल्व करना है इन सभी क्वेश्चंस को, तो मैंने ऐसे कर दिया। Thank you so much for watching, bye.